गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरुवे नमः।
मेरे सभी मित्रों को मेरी तरफ से राधे राधे। दोस्तों, आज हम आपको 22 तारीख को जन्मे लोग कैसे होते हैं, उनका क्या भविष्य होता है, वो क्या उपाय करें जिससे उनकी समस्याओं का अंत हो, वो क्या दान करें जिससे उनका जीवन सुखमय व्यतीत हो सके, आज इस बारे में हम आपको संपूर्ण जानकारी दे रहे हैं। 22 तारीख को जिनका जन्म हुआ है उनका मूलांक 4 होता है। मूलांक 4, मुख्य ग्रह राहु और राहु ग्रह का मुख्य रत्न गोमेद। तो गोमेद रत्न के बारे में हम आपको संपूर्ण जानकारी कि गोमेद को किस धातु में पहनना है, किस उंगली में धारण करना है, किस दिन धारण करना है, संपूर्ण जानकारी गोमेद के बारे में हम आपको दे चुके हैं कि अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल पर जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, जिनकी जन्मतिथि 22 तारीख है तो 22 2 प्लस 2 से 4 का अंक बना। 2 का अंक चंद्र ग्रह का होता था, तो चंद्र ग्रह प्लस चंद्र ग्रह से निर्माण हुआ राहु ग्रह का। अब चंद्र और चंद्र से जो राहु का निर्माण होता है ये कितना पावरफुल होता है, इसको जानना भी बहुत जरूरी है। इसके लिए हम थोड़ा सा पीछे जाते हैं और बात करते हैं वर्ष 2020 की। 2020 में कोरोना आया था और आप देखेंगे कि 2020 2 प्लस 2, 2 प्लस 0 प्लस 2 प्लस 0, चंद्र प्लस चंद्र से राहु का निर्माण हुआ था। और राहु का जो निर्माण हुआ था तो राहु ने क्या किया, देश, दुनिया, जहाज, हवाई जहाज सब कुछ रोक दिया था। यानी चंद्र और चंद्र से जब राहु का निर्माण होता है तो वो अपने आप में इतना पावरफुल होता है कि वो कुछ भी कर सकता है। सफलता भी दिलाता है ना, तो ऐसी बड़ी सफलता लाता है, बहुत छोटे स्तर से बहुत बड़ी सफलता। और इसका हम आपको एक उदाहरण दें, उसके पहले हम आपसे ये कहना चाहेंगे कि जिन लोगों को भी कोरोना हुआ या जिन लोगों के परिवार में कोरोना से मृत्यु हुई, ऐसे लोग ये जरूर चेक कर लें कि कहीं उनके पितृदोष तो नहीं है।
क्योंकि चंद्र प्लस चंद्र से जो राहु का निर्माण होता है, अगर इससे कोई बचा सकता है तो वो बचा सकते हैं हमारे पूर्वज। क्योंकि हमारे पूर्वज यहाँ पर दो कंडीशन होती पूर्वज की, एक तो खराब अतृप्त और एक तृप्त। तो जो अतृप्त हैं पूर्वज, वहाँ पर जो हमारा अपना सर्वे है, हमने कई लोगों से बातचीत करी, देखा, तो वहाँ पर हमें जो हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिले वो ये मिले कि वो सारे लोग जो है उनके सबके पूर्वज जो है अतृप्त थे। यानी पूर्वजों के लिए जो पिंडदान होता है, गया जी में होता है, हरिद्वार में होता है, बहुत जगह होता है, वो लोग अपने पूर्वजों का पिंडदान करने के लिए गया जी नहीं गए थे। मेरी आप सभी से एक प्रार्थना है कि जितना नौ ग्रह काम करते हैं, जितना घर का वास्तु पांच तत्व काम करते हैं, इन दोनों से कहीं ज़्यादा हमारे लिए महत्वपूर्ण होते हैं हमारे पितृ, हमारे पूर्वज। तो हम अपने पूर्वजों के लिए जो हमारे शास्त्रों में लिखा है वो जरूर करें। अब हम बात करते हैं 22 तारीख को जन्मे लोगों के लिए और एक उदाहरण देते हैं। उदाहरण देते हैं हम आपको मुलायम सिंह यादव, समाजवादी पार्टी के सबसे मुखिया हैं और जिन्होंने ही समाजवादी पार्टी को बनाया और जीरो से, कहते ना कि बिल्कुल जीरो से आसमान तक ले जाने का कार्य मुलायम सिंह यादव ने किया है। मुलायम सिंह यादव खुद एक शिक्षक थे और वो टीचर की नौकरी छोड़कर राजनीति में आए थे और उन्होंने बड़ी मेहनत के संग इस पार्टी को आसमान पे ले गए, और जिसका मुख्य कारण है कि उनका जन्म 22 तारीख को ही हुआ है। तभी तो उनके अंदर ये एनर्जी आई कि वो नीचे से आसमान तक किसी चीज़ को, किसी पार्टी को ले जा पाए। दूसरा एग्जाम्पल देते हैं, जी न्यूज़ में एक प्रोग्राम आता था जिसका नाम था ताल ठोक के, और आज तक में पहले जी न्यूज़ में रोहित सरदाना जी जी न्यूज़ में थे, उसके बाद वो आज तक में चले गए थे। और इसी कोरोना काल में रोहित सरदाना जी की डेथ हो गई, मृत्यु हो गई। उनकी भी जन्मतिथि 22 तारीख थी। और ये एग्जाम्पल मैंने इसलिए आपको दिया है कि उनका मुख्य ग्रह तो राहु, 22 तारीख का तो मुख्य ग्रह राहु है। जब उनकी डेथ हुई तो उनका जो कार्यकाल था वो मंगल ग्रह आया हुआ था।
राहु और मंगल शत्रु ग्रह, शत्रु ग्रह आया और इस कारण से कहीं ना कहीं कहते हैं ग्रह अपना काम करते हैं और उनकी मृत्यु हो गई, जो एक दुखद है। अब 22 तारीख को जो जन्मे लोग हैं वो क्या उपाय करें, उनके लिए क्या शुभ है क्या अशुभ है, हम आपको ये जानकारी दें। उसके पहले हम आपसे प्रार्थना करेंगे कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए। कमेंट्स में राधे राधे जरूर लिखिए और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। दोस्तों, 22 तारीख को जिनका जन्म हुआ है उनके लिए जो शुभ रंग होते हैं वो शुभ रंग होते हैं। सबसे पहले आप बात करेंगे हम हरे रंग की, गुलाबी रंग की और सफ़ेद रंग की। इसके साथ साथ कहीं ना कहीं पीला रंग वो निर्भर करता है कि व्यक्ति की date of birth पूरी क्या है, शुभ रंग की श्रेणी में आते हैं। अशुभ रंग की बात करें तो काला रंग, गहरा नीला रंग और नारंगी रंग, आसमानी रंग, ये खराब रंग की श्रेणी में आते हैं। शुभ अंक की बात करें तो 3 का अंक, 5 का अंक, 6 का अंक, ये शुभ अंक की श्रेणी में आते हैं। और अशुभ अंक की बात करें तो 1 का अंक, 2 का अंक, 8 का अंक और 9 का अंक, ये अशुभ अंक की श्रेणी में आते हैं। शुभ दिन की बात करें तो बुधवार और शुक्रवार इनके लिए सबसे शुभ दिन होता है। इसके साथ साथ गुरुवार को भी ये अपने कार्य कर सकते हैं। अशुभ दिन की बात करें तो सोमवार का दिन अशुभ होता है, शनिवार का दिन अशुभ होता है और मंगलवार का दिन इनके लिए अशुभ की श्रेणी में आता है। दोस्तों, आज हमने आपको 22 तारीख को जन्मे लोगों के बारे में पूरी जानकारी दी। हमारा जो अगला वीडियो है वो 23 तारीख को जन्मे लोग कैसे होते हैं, उनका क्या भविष्य होता है, वो क्या उपाय करें, वह क्या दान करें, इस बारे में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। तब तक आप हमारे संग बने रहिए। तब तक के लिए राधे राधे, जय हिंद।